हेलो दोस्तों and welcome to study IQ. जैसा आपको पता है कि अभी कुछ ही दिनों पहले Haryana PSC के एग्जाम्स की नोटिफिकेशन आई और इस एग्जाम में हमारे बहुत सारे लोग जो है वो फॉर्म फिल कर रहे हैं। तो हमारी इस प्रिपरेशन में फॉर्म फिल करना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। कहीं पर भी अगर गलती हो गई तो हमारे एग्जाम के बाद हमारे सिलेक्शन में बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करती है। तो ये फॉर्म को कैसे फिल करना है कि कोई गलती ना हो, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। एक दिसंबर से फॉर्म फिल होना शुरू हो चुके हैं और कैसे इस फॉर्म को फिल करना है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूं। तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। कोशिश करेंगे कि बहुत छोटे में आपको सारी चीजें बता दे ताकि आप उन सारी चीजों को पहले देख लें और फिर उसके बाद से अपना फॉर्म वन फ्लो में भर पाए। तो सबसे पहले आप सभी को पता है कि एक दिसंबर 2023 से ये हमारे Haryana PSC के जो सिविल सर्विसेज एग्जाम है उनके फॉर्म निकल चुके हैं और इनके लिए सबसे पहले आपको ऑफिशियल साइट पे जाना है H P S C dot G O V dot in. फिर उसके बाद से आपको वहां पर अप्लाई नाउ में जाना है। आपको यहां पर अप्लाई नाउ का कॉलम आ रहेगा, वहां पे अप्लाई नाउ में जाएंगे तो आपको कुछ ऐसा खुल करके आएगा, है ना, Haryana public service commission online registration portal. तो सबसे पहले आपको, आप में से बहुत सारे लोग होंगे जिनका पहली बार होगा, तो मैं ये कंसीडर करके कोशिश करता हूं कि आपका पहली बार ये फॉर्म फिल हो रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है, है ना। अब उस रजिस्ट्रेशन के लिए आपके पास क्या-क्या चीजें होनी चाहिए वो आपको पहले से ही फॉर्म फिल करने से पहले ही पहले से ही आपके पास वो सारी चीजें होनी चाहिए। वो क्या है, तो सबसे पहले आपके पास आधार कार्ड और आधार कार्ड के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए, ठीक है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। या आप आधार कार्ड की जो आपका बनने से पहले जो आपका नंबर आता है ना, वो भी से भी काम चल जाएगा, लेकिन Aadhaar card number I hope सबके पास होगा ही। देन उसके बाद से आपके पास जो आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी है ना, आपके पास आधार कार्ड से जो लिंक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वो भी होनी चाहिए। और अगर नहीं है या आपने चेंज करनी है तो पहले ही वो करा लीजिए, इस फॉर्म को भरने से पहले ही वो करा लीजिए, ठीक है। अब उसके बाद से याद रखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट देकर के इन्होंने बात बोली है कि अगर आपने ये नहीं किया हुआ है या आपका दूसरा मोबाइल नंबर या दूसरी ईमेल आईडी है तो उसको चेक कर लीजिए और पास के ही आधार केंद्र में जाकर के उसको चेंज करा लीजिएगा, ठीक है। अब उसके बाद से आपको यहां पर कई सारी चीजें, क्योंकि आधार के जरिए ही आपकी बहुत सारी चीजें वैलिडेट होंगी जो आगे मैं बताऊंगा, तो आपको अपना वहां पे नेम, डेट ऑफ बर्थ, बहुत सारी आपकी जो मदर्स नेम है, आपका जो एड्रेस है, वो सारी चीजें आप वैलिडेट करा लीजिए। और वो अगर नहीं आपकी आपके पर्सनल डेटा से या आपका जो डॉक्यूमेंट वाला डेटा है उससे मैच नहीं कर रही है तो उसको चेंज करा लीजिएगा।
अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि आपको ये फॉर्म भरते समय लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है, आप इसको जितनी जल्दी करेंगे उतना अच्छा रहेगा, ठीक है। अब उसके बाद से और इन्होंने क्या बोला, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब आपके पास आधार का जो सारा वैलिडेशन है, मोबाइल नंबर, आपका नाम आधार पे सही है, आपका आधार नंबर है। अब आपको क्या-क्या और लेना है, तो आपको पास एक फोटोग्राफ होनी चाहिए। फोटोग्राफ का मतलब सॉफ्ट कॉपी होनी चाहिए आपके कंप्यूटर या मोबाइल में। अब ये देखिए बहुत ध्यान से, जिसका रेंज जो डायमेंशन है वो 132 170 पिक्सल्स में होना चाहिए, और या आप और उसका जो आपका जो वर्टिकल और हमारे जो हॉरिजॉन्टल है ये बताया गया 160 px से 204 px में होना चाहिए। तो आप इसको आसानी से पेंट में जाकर के पेंट में जाकर के कर सकते हैं। अगर आप कर पाते हैं तो करिएगा, नहीं तो किसी से करवा लीजिएगा। तो ज्यादातर लोग इसको कर सकते हैं। और 500 केबी से ज्यादा का होना चाहिए। यहाँ पर मैक्सिमम साइज नहीं बताया, मिनिमम साइज यहाँ पे उन्होंने बोला कि 500 केबी से ज्यादा होना चाहिए, है ना, मस्ट बी लेस देन, मतलब 500 केबी से कम होना चाहिए। सॉरी, फाइल जो आपकी फोटो की साइज है वो 500 केबी के से क्या होना चाहिए, कम होनी चाहिए, लेस देन। और डायमेंशन आपके सामने लिखी हुई है। साथ ही साथ अगर हम लोग यहाँ पे सिग्नेचर की बात करेंगे तो उसकी भी डायमेंशन यहाँ पर आप देखेंगे वो भी दी हुई है, और आपको उसके अकॉर्डिंग ही एडजस्ट करना है। इसके अंदर ही पिक्सल्स में होनी चाहिए और पेंट में जाकर के आप वो कर सकते हैं। इसको आपको पहले ही करके रख लेना है। फॉर्म को आप फिल करने से पहले आपने फोटो, सिग्नेचर ये सब एक जगह पे रख लिया। नेक्स्ट स्टेप पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे अपनी, यहाँ पे नेक्स्ट पे जैसे क्लिक करेंगे तो आप आगे की तरफ जाएंगे तो आपको यहाँ पर आप हरियाणा से रहने वाले हैं, यस पे क्लिक करना है। आपका परिवार पहचान पत्र है जो हरियाणा से बनता है, अगर आपके पास है तो यस पे क्लिक करना है और वो नंबर आपको यहाँ पे डालना है। आपके पास आधार कार्ड है तो भैया आधार कार्ड है आपके पास तो आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पे डालना है और उस पर नाम क्या है, क्योंकि यहाँ पर दोनों आधार कार्ड आपका है तो नाम भी आपका होना चाहिए, वैलिडेट होगा ऑटोमेटिकली, ये वैलिडेट होगा जैसे सबमिट पे आप क्लिक करेंगे। अगर दोनों में मिसमैच है तो वो कर देगा नॉट ऑथेंटिकेट, यहाँ पे मैच होना जरूरी है। सबमिट करेंगे, जैसे सबमिट करेंगे आपको बेसिक डिटेल जो आपकी होती है वो फिल करने के लिए आ जाएगा। बेसिक रजिस्ट्रेशन जैसे बोलते हैं, मोबाइल यूजर नेम, अपना न-, आप यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है जो आपका यूज करते हैं, आपके आधार के साथ जो लिंक भी है। देन उसके बाद से अपना नाम डालना है। आपका अगर नाम मल्ट-, आपके जो, अ, मल्टी, अ, मैट्रिक्स का जो सर्टिफिकेट है उस पर अगर आपका नाम सेम नहीं है तो वो यहाँ पे आप दिख-, लिख सकते हैं। तो मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट का नाम आपको यहाँ पर लिखना है अगर वो डिफरेंट है आपके आधार से, ठीक है। अब उसके बाद से देखिए मेरा ऑटोमेटिकली फिल होकर के आ गया है। अब यहां पर देखिए लिखा होगा 6 digit, digit virtual Aadhaar ID. तो दोस्तों ये आधार नंबर नहीं है। आप जब आप पीछे अपने आधार कार्ड के देखेंगे तो वहां पर वी I D लिखा होगा, पीछे की तरफ आपके एड्रेस होगा, उसके नीचे वी I D, वो 16 डिजिट की होगी, आपको वो यहां पे फिल करनी है।
Have you change your name, आपने अपना चेंज नेम कभी चेंज किया है, अगर किया है कभी, है ना, तो वो भी आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। तो नहीं किया, ज्यादातर लोग केसेस में नहीं लोग करते हैं, तो नो पे क्लिक करना, अगर किया है तो यस करके आप यहाँ पे वो डिटेल बता सकते हैं कि पहले आप नाम क्या था। फिर सिटीजन ऑफ इंडिया में आपको क्लिक करना है, फिर जेंडर आपका जो भी वो सिलेक्ट करना है। कैटेगरी में जनरल है, ओबीसी है, एससी है, ईडब्ल्यूएस है, है ना, वो आपको टिक करना है। यहाँ पर ये आसानी से आप अपनी बेसिक डिटेल फिल कर पाएंगे। देन उसके बाद से सब कैटेगरीज भी है, जो नीचे था ना आप देख रहे होंगे। यहाँ पे अगर आप एक्स सर्विसमैन है, डिपेंडेंट फ्रीडम फाइटर है, अगर डिसेबिलिटी में भी बेंचमार्क डिसेबिलिटी है कोई, तो यहाँ पर करना है, और अगर नहीं है तो नन में टिक कर देना है। और अगर इनमें से कोई है तो आपको सर्टिफिकेट यहाँ पे अटैच करना पड़ेगा। वो अभी से ही अगर आप हैं तो ये अगर वीडियो देख रहे हो, फॉर्म भर रहे हैं, तो वो पहले से ही आप सर्टिफिकेट जो कि पीडीएफ दो एमबी से छोटी की होगी, आपको वो सर्टिफिकेट यहाँ पे अटैच करना है, तो आप अपने पास रख लीजिएगा। फिर आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करना है, वो आपका कैलेंडर खुल के आएगा, आपको कैलेंडर में जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी वो फिल करनी है। देन उसके बाद से अपना ईमेल आईडी और अपना जो कैप्चा ये दिया गया है ये आपको फिल करना है। ये आपके लिए काफी महत्वपूर्ण हो जाएगा। ईमेल आईडी बहुत ध्यान से भरिएगा क्योंकि सारी डिटेल आपकी उसी ईमेल आईडी पर भेजी जाएगी, ये लिखा हुआ है। अब उसके बाद से जैसे ही आपने ये क्लिक करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, जैसे ही यहाँ पे कंटिन्यू किए, ये डिटेल आपकी ऑटोमेटिकली फिल होगी, मतलब ये आपको फिल नहीं करना है, ऑटोमेटिकली फिल होगी। ये देखिए, अब मैंने यहाँ पर जैसे ही सारी चीजें डाली, मेरा ये सब कुछ आ गया, पहले से ही ये मेरा काला चिट्ठा सब कुछ खुल करके आ गया, तो ये आपको भी खुल करके इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद से आपका ये आपको खुद से भरना है, अपनी माता जी का नाम, पिताजी का नाम। देन उसके बाद से आपने यहाँ पे बार किया गया है, कभी आपको किसी केस के सिलसिले में गवर्नमेंट ने यूपीएससी और एचएस हमारे Haryana PCS के एग्जाम के लिए, तो अगर किया गया है तो आपको यस में करना है, नहीं तो नहीं, नो नो पे क्लिक करना है। नो पे अगर आप कोई क्रिमिनल, अ, कन्विक्टेड है तो आपको वहां पे डिटेल बतानी पड़ेगी, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करना है। अगर आप हरियाणा एम्प्लॉयज हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हरियाणा के, तो आपको यस पे क्लिक करके वहां पे आपको खुल के आ जाएगा कि आपने कहाँ पे काम करते हैं, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करना है। देन उसके बाद से आपको परमानेंट एड्रेस डालना है। ये परमानेंट एड्रेस में जो भी आप जहां पर भी रहते हैं, पहले तो आपको क्या होगा कि जैसे ही आपका आधार यहाँ पे क्या होगा, वैलिडेट होगा, ये एड्रेस आपका फिल होके आएगा। अगर नहीं होके आता है तो आपको ये मैनुअली भी भरने का ऑप्शन आता है। वहां पे ये वाले में ये पूरा आपका फिल होके आएगा, बेसिक डिटेल आपकी फुल फिल होके आएगी जो आपके आधार से और आपने जो पहले जो अभी अपना डिटेल भरा था उससे फिल होके आएगा। ये आपको जैसे फिल करेंगे परमानेंट एड्रेस, तो नीचे ही आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस। कुछ लोग क्या होता है कहीं पर रेंट पर रहते हैं, कहीं और उनका एड्रेस है, रेंट पर रह रहे हैं, वो आपका होगा, वो आपको ये एड्रेस यहाँ पे फिल करना है। अगर सेम है दोनों परमानेंट और करस्पॉन्डेंस तो आपको यहाँ पे टिक कर देना है। तो परमानेंट एड्रेस जो आपके परमानेंटली जहां पर रहते हो, गांव है आपका या आपका कोई पैतृक जगह पे है और आप कहीं रेंट पे रह के तैयारी कर रहे हो या जॉब कर रहे हो, तो वो एड्रेस आप यहाँ पे डाल सकते हो जहाँ पे कम्युनिकेशन आएंगे, ठीक है। तो उसके बाद से आपको यहाँ पर एक ये बैंक डिटेल भरनी होती है जिसमें आपके रिफंड आते हैं पैसे का, तो कभी-कभी फी रिफंड होती है, तो उस केसेस में ये हमारा डिटेल भी आपको फिल करनी पड़ेगी। नेक्स्ट पर जाना, देखिए जितने भी है ना ये आपका मेन डेट है, ये सब भरना जरूरी है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे जैसे ही तो आपका आ जाता है ये वाला पोर्शन, जिसमें आप जो है अपनी फोटो, जिसके लिए पहले मैंने बताया कि should be less than 500 KB, photo को 500 केबी से कम करना है और उसका जो पिक्सल्स है मैंने आपको पहले बता दिया, और आप अपने जब वहां पे क्लिक करेंगे तो वो आपके पहले पेज में लिखा होगा, आपको ये पहले से ही करके रखना है। ऑलरेडी क्लिक किया, जहां सेव किया था यहाँ अटैच किया, सिग्नेचर को यहाँ पे अटैच किया, देन उसके बाद से आपने टेंथ और ट्वेल्थ के नंबर और यूनिवर्सिटी या आपका बोर्ड ये यहाँ पर आपको लिखना है। रोल नंबर तो पहले से रोल नंबर आपको अपने पास रखना है, गलती मत करिएगा, रोल नंबर को अब बहुत ध्यान से भरिएगा। पासिंग ईयर आपको बहुत ध्यान से भरना है, कितने टोटल मार्क्स में कितने आपने मार्क्स अचीव किए वो लिखने, परसेंटेज ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग, वो ऐसा सेट है सॉफ्टवेयर में, ये आपको फिल नहीं करना। अब उसके बाद से हाँ यहाँ पे मार्कशीट आपको सॉफ्ट कॉपी पे रखनी पड़ेगी, तो मार्कशीट भी आपको यहाँ पर अटैच करनी है पीडीएफ के फॉर्म में। फोटो को अगर आप फोटो खींच रहे हैं तो उसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर लीजिए, है ना, या तो आपने करवा लेना है जाके कहीं से स्कैन करके, जिससे कि वो अटैच करे तो दिखाई दे। तो आपको टेंथ और ट्वेल्थ की यहाँ पे करनी है। अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया तो यस पे क्लिक करके जैसे ही सेव करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट, कुछ ऐसे लिख के आ जाएगा, योर रजिस्ट्रेशन हैज कंप्लीट, आपकी प्रोफाइल बन गई। लेकिन अभी फॉर्म नहीं भरा है, ये आपकी प्रोफाइल बन गई और बहुत सारे लोगों की प्रोफाइल बन गई होगी। अब हम बात करते हैं कि फॉर्म कैसे फिल करना है। तो आपकी बेसिक डिटेल तो चली गई हमारे हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के पास चली गई। <coughs> अब आपको फॉर्म करने के लिए यहां तक आपने किया तो इसका मतलब फॉर्म नहीं भरा है, अभी आपने सिर्फ अपनी डिटेल भर दिया। आप Haryana PSC के कोई भी फॉर्म आएगा तो आपको ये अपनी केवल मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर डाल के जैसे ही आप अपना ओटीपी डालेंगे आपका ये, ये प्रोसेस है दोबारा नहीं होगा। अब आपको सीधे ऐसा लिख के आएगा। तो अभी सिर्फ ये फॉर्म निकला हुआ, Haryana civil services executive branch and other applied services. अब जैसे ही आप देखेंगे कि 1 दिसंबर से ये फॉर्म भरना शुरू हो गया है तो आपको यहां पर लिख के आएगा अप्लाई नाउ. जैसे मेरे में लिख के आ रहा है ना इनकम्प्लीट, तो आपके में लिख के आएगा अप्लाई नाउ, ऐसे अप्लाई नाउ, और आपको ये अप्लाई नाउ में जाके क्लिक कर देना है।
जैसे क्लिक करेंगे तो आपका तो बेसिक डिटेल है ही, तो आपको यहाँ पर जो ये चीज है फिल करनी है। जैसे कि यहाँ पे आपकी बैचलर डिग्री, क्योंकि ये बैचलर डिग्री का है, यहाँ पे आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। ग्रेजुएशन डिग्री में आपको क्लिक करना है। उसके बाद से यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी के ऊपर जाना है। यहाँ पे पासिंग ईयर, जो भी आपका रोल नंबर रहा है, जितने मार्क्स आपने अचीव किए, कितने में किए, ये अपने आप भर जाएगी और फिर आपको अपने डिग्री का सर्टिफिकेट यहाँ पे लगा देना है। इसके अलावा आपके पास अगर कोई अदर क्वालिफिकेशन है, जैसे कई कई लोगों ने जो है वो मास्टर्स डिग्री कर रखी है या कोई और भी उनके पास है, अगर वो अटैच करना चाहते हैं तो वो भी आप अटैच यहाँ पे कर देंगे, जितनी है अटैच कर देंगे। फिर आपको आगे की तरफ जाना है। आगे की तरफ मेंस में आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट चुनने होते हैं ना, तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके जितने ऑप्शनल सब्जेक्ट है जो भी आपको सेलेक्ट करना है वो आप यहाँ पे क्लिक करके चुन सकते हैं, जो आपके मेंस में आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट होगा। फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे अपने एग्जीक्यूट, अपने ब्रांच, अपने जो भी, क्योंकि अलग-अलग हमारी पोस्ट है, तो जो भी पोस्ट को आप प्रेफरेंस देना चाहते हैं अकॉर्डिंगली उस पोस्ट को आपको, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे एक दो तीन चार पांच ऐसे लिखा होगा, तो आपको मान लीजिए इसको पहली देनी है तो पहला क्लिक कर दिया, फिर आपको अकॉर्डिंगली प्रेफरेंस देनी है, ठीक है। तो जो भी आपकी पोस्ट की प्रेफरेंस है उसको एक नंबर, मान लीजिए मेरी पहली प्रेफरेंस जो है वो आपका बीडीओ है, बीडीपीओ, तो मैंने इसको पहली दे दी। और फिर दूसरी प्रेफरेंस है हमारे असिस्टेंट एक्साइज टैक्सेशन ऑफिसर, मैंने इसको दूसरी प्रेफरेंस दे दी। तो अकॉर्डिंगली जो ये हम प्रेफरेंस दे देंगे। देन उसके बाद से हमें अपने चेस्ट का कुछ ऐसे पोस्ट है जहां पे हमारे चेस्ट की माप की जरूरत होती है, डीएसपी की जैसी पोस्ट होती है, है ना। तो डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस में जो चेस्ट का रिक्वायरमेंट है वो आपको फिल करना है, और एक्सपेंडेड मतलब फुलाया हुआ और हमारे बिना फुलाया हुआ, हाइट भी आपको यहाँ पर मेंशन करनी है जो रिक्वायरमेंट में दिया हुआ है। तो कई लोगों के पास नोटिफिकेशन नहीं होगा, तो मैं नोटिफिकेशन जो रिक्वायरमेंट है और पूरी नोटिफिकेशन में वो आप देख लीजिएगा, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो नोटिफिकेशन डाल दूंगा, आप उसको अच्छे से देख लीजिएगा कि क्या रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अब उसके बाद से आप जैसे ही सबमिट करेंगे यहाँ पे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आपको कुछ ऐसा लिख करके आएगा, ठीक है ना। तो आपको कुछ ऐसा लिख करके आएगा और आपको अब पे करना है। जब तक आप पे नहीं करेंगे ना तब तक आपका फॉर्म सबमिट नहीं माना जाएगा। जब आप जैसे ही यहाँ पे जाएंगे डेबिट क्रेडिट नेट बैंकिंग, जो भी आप यहाँ पे इस्तेमाल करते होंगे, डेबिट कार्ड सपोर्ट करिए, कार्ड नंबर डालिए, सारी डिटेल डालिए, पेमेंट करिए, आपका फॉर्म लिख के आएगा your form is successfully completed. और फिर उसके बाद से आपको वो जो फॉर्म है उसको क्या निकालने ला है, उसका प्रिंट आउट और उसकी सॉफ्ट कॉपी अपने पास फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख लेनी है। सॉफ्ट कॉपी भी रखिए, मेल में करके रखिए, जिससे कि फ्यूचर में वो आपके काम में आए।
अब आपको आती कि सर कि हम यहाँ तक तो फॉर्म हमने भर लिया, लेकिन अब बारी है तैयारी की। भाई 11 तारीख को, 11 फरवरी को इसका एग्जाम है और उसके पहले सर तैयारी कैसे की जाए। तो आप Haryana PSC का हमारे प्री प्लस मेन studyiq का इस हमारे पूरे प्री और मेंस दोनों को फोकस में करके बनाए हुए बैच में जा करके तैयारी कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। 2 दिसंबर से ये बैच शुरू हो रहा है, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले आप studyiq के ऐप पे या वेब प्लेटफॉर्म पे जा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे वेब प्लेटफॉर्म पे आया। अब जैसे ही आप यहाँ पे जाएंगे आपको यहाँ पे लॉगिन करना है और फिर उसके बाद से आप यहाँ पे स्टेट पीसीएस वाले सेगमेंट में जाएंगे। कहाँ पर? स्टेट पीसीएस वाला सेगमेंट है, एक्सप्लोर करिए, है ना, और ऐप में ऊपर लिख के आता है, तो आप वहां पे स्टेट पीसीएस वाले सेगमेंट में गए। अब यहाँ पे देखिए अलग-अलग स्टेट है, यूपी है, बिहार है, हरियाणा यहाँ पे मेरे को दिख रहा है। मैंने यहाँ पे Haryana PCS का ये हमारे पहला फाउंडेशन बैच है जो हमारे शुरू हो रहा है, ठीक है। इसकी पहली क्लास जो है वो 5 दिसंबर से शुरू होगी 8 बजे प्रातः काल से। अब देखिए यहाँ पे मिल क्या क्या रहा है, तो आपके लिए जो भी इंपॉर्टेंट चीज है वो सब कवर हो रही है। आपके जो 1000 से ज्यादा लाइव लेक्चर जहां पे बेसिक तो पढ़ोगे ही, देन उसके बाद से क्रक्स नोट्स हैं हिंदी और इंग्लिश में, टारगेट पीसीएस को लेकर के मेंटोर आपका डिसाइड किए जाएंगे जो आपके 24/7 आपकी हेल्प करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी एग्जाम क्वालिफाई कर चुके हैं, मेंस लिख चुके हैं। हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, फोकस ऑन Haryana PCS है, वीकली करंट अफेयर्स का क्लास है, एसे राइटिंग के ऊपर फोकस किया जाएगा, सी सेट के ऊपर फोकस होगा, हिंदी के ऊपर फोकस होगा, अनलिमिटेड लाइव लेक्चर्स आपको मिलेंगे। प्रीलिम्स से पहले आपको टेस्ट की इतनी प्रैक्टिस कराई जाएगी कि प्रीलिम्स आपका आराम से निकल जाए। आप यहाँ पे देखेंगे आपको पढ़ा कौन कौन रहे हैं, तो डॉक्टर विपिन गोयल सर पढ़ा रहे हैं, सी के सर ज्योग्राफी पढ़ा रहे हैं, मैं भी आपको करंट अफेयर्स पढ़ाऊंगा, अंजनी धर आपको पॉलिटी पढ़ाएंगे, पवन सर आपको हिस्ट्री पढ़ाएंगे। तो इसी तरीके से हमारे जो एक्सपीरियंस फैकल्टी ऑलरेडी कई सारे एग्जाम जो क्वालिफाई कर चुके हैं वो आपको इसमें पढ़ाने वाले हैं। तो सर ये क्या इतने में मिलेगा? नहीं, मैं आपको यहाँ पे इस डिस्काउंट की बात करता हूँ। तो मेरा नाम Pankaj Chaubey है, तो आप मेरे कूपन कोड का इस्तेमाल करके इसको डिस्काउंट रेट पे परचेज कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा नॉमिनल कीमत पे आपको मॉक टेस्ट से लेके लाइव क्लासेस, हरियाणा की स्पेशल, अ, अ, जो हमारे नॉलेज है वो भी आपको पढ़ाएगी। क्या करना है आपको, कैपिटल में लिखना है पीसी, मेरा नाम Pankaj Chaubey है तो पी और सी, फिर उसके बाद से क्या करना है, कैपिटल कर लेते हैं लाइव, क्योंकि लाइव आपको क्लासेस मिल रही हैं, तो पीसी लाइव जैसे ही करेंगे, ये देखिए पीसी लाइव मैंने किया, इसको जैसे अप्लाई करूंगा आप यहाँ पे देखेंगे ऑटोमेटिकली ये 13,999 का हो गया। तो ये कूपन कोड से आपको डिस्काउंट मिल रहा है। तो आई होप आप लोगों ने देखा होगा कि फॉर्म को कैसे भरना है, क्या-क्या चीजें पहले से करके रखनी है, चाहे वो आपकी टेंथ की मार्कशीट हो, ट्वेल्थ की मार्कशीट हो, डिग्री हो, आपकी फोटोज एंड सिग्नेचर को जो रेशियो में मेंटेन करना है, आधार कार्ड हो, है ना, आधार कार्ड पे जो आपका नंबर हो, सारी चीजों को आपको पहले से मेंटेन करके रखना है। आपको 21 दिसंबर का इंतजार नहीं करना है कि लास्ट डेट है, उसके पहले ही फॉर्म फिल करिए। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके बहुत काम का होगा। इसका जो नोटिफिकेशन है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाय गाइज एंड जय हिंद।